जन्पत बरेली के थाना भमौरा के अंतरगर पढ़ने वाले ग्राम कुड़ा से एक महिला की हत्या की सूचना प्राप्त हुई प्रत्म द्रिश्ट्य यह पाया गया कि सिर पर गंभीर चोट लगने से महिला की मृत्ति हुई है यूपे की जला बरेली में कतल की वार्दाद से संसनी मच गई भीती राद दर्वाजे के पास पेड़ के नीचे सोर ही अदेड़ महिला की सिर पर वार करके हत्या कर दी गई सुबा उनका शब चारबाई पर खून से लत्पत मिला सूजना पर स्पी साउथ फोर्स और फोरेंसिक टीम के साथ मौके पर बहुच गए महिला के बेटे ने कोटे की रंजिश में हत्या गारोब लगाया है पुलिस चप को पोस्मॉटम के लिए भेज कर जाश में जुड़ गई है नवश्कार मेरा नाम है अपने व्रस्तोगी और आप लोग देख रहे हैं ता लीटर हिंदी कतल की ये संसनी खेज बाताद भमोरा के गाउं कुड़ा में हुई गाउं में रहने वाले अमर सिंग की 58 वर्ष ये पतनी रामबेटी मंगलवार राध दरवाजे के पास पेड़ की नीचे चारपाई डालकर सो रही थी इसी दोरान रामबेटी की सिर्फ परवार करके हत्या कर दी गई तड़के करीब 4 वजे जब परिवार के लोग सोकर उठे तो रामबेटी का शब चारपाई पर खून से लगपत पड़ा था कटना से गाउं में हलकम मच गया मैला के बेटे महिंद के मुताबिक 8 महीने पहले उसने कोटेदार नत्थुलाल की शिकायत की थी इसे लेकर नत्थुलाल उनसे रंजेश मानने लगा नत्थुलाल और उसके साथियों ने तड़के दरवाजे पर हकेली सोर ही उसकी मां की लोहे की रोट से पीट पीट कर हत्या कर दी उनके सिर पर गंभीर चोट के निशान थे और पेट में भी गहरा घाओ था सूजन मिलने पर स्पी साथ मानुष पारिक समेथ भमोरा थाने का फोर्स मौके पर पहुच गया परन से टीम को भी सूज जुटाने के लिए मौके पर बुलाए गया देखिये मामले में महिला के बेटे और स्पी साथ ने क्या जानकारी दी हुआ है कि पर क्या गिया था आपकी मां के साहिए आपने तो नों क्यों ने किया हमारा था माकियन उने कि इसका घर में कोई रहता नहीं था उनके साथ में तो आपको यवाज वगरा नहीं हुए थी कितनी मुरूगी माकिया आपके कि किसने देखा था उनको खून से लग पद तो हमारी पतनी हम हमारी बच्छे आज दिनांग 7 अगस 2024 को जनपत बरेली के थाना भमोरा के अंतरगत पढ़ने वाले ग्राम कुड़ा से डाइल 112 के माध्यम से एक महिला की हत्या की सूचना प्राप्त होते ही थाने की पुलिस वे फोरेंसिक फील्ड उनिट मौके पर पहुँचे और मौके का निरिक्षन किया प्रत्मद्रिष्ट्य यह पाया गया कि सिर पर गंभीर चोट लगने से महिला की मृत्यु हुई है इस प्रक्रण में शब को पोस्ट मॉटम हेतु मौशरी भिजवा दिया गया है पर आगे की विदिक कारवाई प्रचलित है